हेलो दोस्तों, नमस्कार। MARUTI NANDAN ACADMEY में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम कंप्यूटर फंडामेंटल के प्रश्न पहले से शुरू करेंगे। प्रश्न पहला है, निम्नलिखित में अंतर लिखिए। यह प्रश्न कई बार आता है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। आइए समझते हैं। पहला है रैम। रैम को फुल फॉर्म जो है उसको बोला जाता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और ये प्रश्न कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे सीधे-सीधे पूछ लिया जाता है। रैम को रीड और राइट मेमोरी भी कहा जाता है, क्योंकि इस मेमोरी में हम डेटा को संग्रहित करने के साथ-साथ उस संग्रहित डेटा को पढ़ भी सकते हैं। रैम कंप्यूटर की एक अस्थायी मेमोरी है। दोस्तों, दूसरा प्रश्न यहाँ से भी बनता है प्रतियोगिता परीक्षाओं में, रैम जो है कौन सी मेमोरी है? रैम एक अस्थायी मेमोरी है। इनपुट डिवाइस द्वारा इनपुट किया गया डाटा, इनपुट डिवाइस जैसे कीबोर्ड, प्रोसेसिंग से पहले रैम में ही संग्रहित होता है। यानी मान लीजिए आपने अगर अपना नाम इनपुट करा है यानी टाइप करा है तो वो पहले रैम में सेव होता है और सीपीयू द्वारा आवश्यकता अनुसार यहाँ से प्राप्त कर लिया जाता है। रैम में डेटा या प्रोग्राम को अस्थायी रूप से संग्रहित होता है। कंप्यूटर बंद हो जाने पर या विद्युत प्रवाह रुक जाने पर रैम में संग्रहित डेटा मिट जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो अगर आप अपने कंप्यूटर पर किसी रिज्यूम को बना रहे हैं और आपने उसे सेव नहीं करा है, यानी वह अभी अस्थायी मेमोरी में सेव है, और लाइट चली जाए या फिर विद्युत प्रवाह रुक जाए तो आपका जो रिज्यूम बना बनाया है वह लाइट जाने से वहाँ से हट जाएगा और आपको दोबारा रिज्यूम बनाना पड़ेगा। इसलिए रैम को वोलेटाइल या अस्थायी मेमोरी भी कहा जाता है। रैम की दक्षता, रैम की क्षमता की अगर बात करें तो रैम एक एम बी, दो एम बी, चार, सोलह, बत्तीस और चौंसठ बिट में आती है। चूँकि रैम को किसी भी लोकेशन या डेटा निर्देशित संग्रह एवं वापस प्राप्त कर लिया जाता है तो यह सब रेंडमली होता है। रेंडमली का मतलब होता है एक के बाद एक होता है, अतः सभी लोकेशन को एक्सेस टाइम का समान होता है। रैम की कुछ विशेषताएँ। रैम की प्रमुख विशेषताएँ निम्नलिखित इस प्रकार हैं। रैम यूज़र प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने हेतु आवश्यक है, यानी रैम किसी भी प्रोग्राम को या फिर मान लीजिए एक गेम है उसको एग्जीक्यूट करने के लिए यानी चलाने के लिए एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। अगर गेम जो है आपका बड़ा गेम है तो रैम की सहायता से उस गेम को चलाया जा सकता है। अगर आपके मोबाइल में रैम कम रहेगी तो मोबाइल जो है वो आपका हैंग मारेगा या फिर कंप्यूटर जो है वो आपका हैंग करेगा।
दूसरा पॉइंट है, मेन मेमोरी हमेशा सीपीयू द्वारा ही एड्रेस की जाती है। मुख्य मेमोरी में जो डेटा रहता है वो सीपीयू के अंदर ही रहता है और उसी के द्वारा एड्रेस किया जा सकता है। इसमें सूचनाओं को पढ़ा एवं लिखा भी जा सकता है। दोस्तों, रैम के यहाँ पर कुछ प्रकार बताए गए हैं। तो पहला आता है डी रैम, जिसे डायनामिक रैम भी कहा जाता है। डायनामिक रैम संक्षिप्त में डी रैम के भाग जो है से बनी होती है। डी रैम को जल्दी जल्दी रिफ्रेश करना होता है, इसीलिए यहाँ आप ये मान लीजिए कि रिफ़्रेश होने के कारण यह स्लो होगी। रिफ़्रेश होने के कारण यह स्लो होती है और यहाँ पर देखा जाए तो बार-बार रिफ़्रेश करने के कारण इसकी जो है गति धीमी हो जाती है और यह एस रैम की तुलना में सस्ती होती है। अब बात करते हैं एस रैम, जिसे स्टैटिक रैम भी कहा जाता है। एस रैम जो है डी रैम यानी डायनेमिक रैम की तुलना में रिफ़्रेश जो है कम होती है, यानी इसका रिफ़्रेश होने का समय कम है और इसीलिए यह रैम जो है वह थोड़ी महंगी होती है और थोड़ी तेज़ होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे रोम की और कुछ बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम यानी बायोस की। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें। आपको क्लास पूरी दी जाएगी।